Hello everyone, welcome back to my YouTube channel और मैं हूं CA Azfar Khan. So guys, as you all know कि एग्जाम का सीज़न चल रहा है, कहीं स्कूल के एग्जाम्स हैं, कहीं कॉलेज के एग्जाम्स हैं, कहीं सीए के एग्जाम्स हैं, मतलब हर जगह आपको एग्जाम्स की तैयारी करते हुए स्टूडेंट्स दिखाई देंगे। एंड साथ के साथ वो काफ़ी ज़्यादा डरे हुए भी हैं कि पता नहीं वो एग्ज़ाम में कैसे परफॉर्म करने वाले हैं। और ये फीलिंग आना बहुत ज़्यादा लाजमी है क्योंकि आप इतने महीनों एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं एंड आपकी वो तैयारी उन दो से तीन घंटों में टेस्ट हो जाती है एंड आपको रिजल्ट मिलता है कि क्या आप पास हैं या फिर आप फेल। तो एंशियस होना बहुत ज़्यादा लाजमी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम एंशियस होकर अपनी तैयारी में कमी कर दें, क्योंकि ये देखा गया है कि जितना ज़्यादा आप डरे हुए रहते हैं, जितना ज़्यादा आप एंशियस होते हैं अपने एग्ज़ाम को लेकर, कहीं ना कहीं आपकी प्रोडक्टिविटी भी कम होती है। आपको जितनी अच्छे तरीके से तैयारी करनी चाहिए आप उतनी अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं। So in today's video I am going to share with you some of the tips which you can use to deal with the exam fear और स्ट्रेस और anxiety. Let's get started. So the first thing is, पहले देखिए कि आपके कंट्रोल में क्या है एंड then देखिए कि क्या आपके कंट्रोल में नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, क्या एग्जाम में कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं ये आपके कंट्रोल में है? नहीं। कौन सा एग्जामिनर आपका क्वेश्चन पेपर चेक करेगा वो आपके कंट्रोल में है? नहीं। आपके कंट्रोल में क्या है? आपके कंट्रोल में है आपकी प्रिपरेशन, किस तरीके से आप अपनी तैयारी करते हैं। सो, क्यों हम उस चीज़ के लिए डर रहे हैं जो हमारे कंट्रोल में है ही नहीं? एग्जाम क्वेश्चंस, एग्जामिनर हमारे कंट्रोल में नहीं है, हमारे कंट्रोल में हमारी तैयारी, हम उसको बेहतर तरीके से कर सकते हैं। सो, उस चीज़ के लिए डरने से अच्छा है कि अपनी तैयारी पर फोकस करें, उसको इम्प्रूव करें, उसको और बेहतर बनाएं। जो चीज़ आपके कंट्रोल में है उसका चार्ज लीजिए। So do what is in your control and let the universe give what you deserve. Now second point, attempt mock test papers. So mock test papers जो होते हैं ना, वो रियल पेपर्स नहीं होते हैं, वो मॉक टेस्ट पेपर्स होते हैं, काइंड ऑफ डेमो आप कह सकते हैं। उसके थ्रू आपको पता चलता है कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्या पैटर्न रहता है। आप जब उसको अटेम्प्ट करते हैं, काइंड ऑफ आपको पता चलता है कि एग्जाम हॉल में जब आप बैठेंगे तो कुछ ऐसा ही माहौल होने वाला है, कुछ ऐसा ही आपको डर लगेगा, कुछ ऐसा ही आपके हाथ पैर फूलेंगे कि आपको क्वेश्चन का आंसर लिखना नहीं आ रहा। यूजुअली लोग क्या करते हैं, अपनी परफॉर्मेंस डायरेक्टली एग्जाम हॉल में जाकर दिखाते हैं एंड वहाँ पर उनको क्वेश्चन आता हुआ भी गलत हो जाता है क्योंकि वो इतने ज़्यादा डरे हुए होते हैं। देखिए, मॉक टेस्ट पेपर से डेफिनेटली आपको पता चलता है कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कैसे पैटर्न रहता है, और आपको आपका जो डर है एग्जाम से रिलेटेड वो भी दूर होता है। मार्क माय वर्ड्स, अगर आपने अभी तक कोई भी मॉक टेस्ट पेपर अटेम्प्ट नहीं करा है, प्लीज़ जाकर अटेम्प्ट करिए। It can actually make your result positive. उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, Unacademy भी यहाँ पर time to time free mock test series लेकर आता रहता है for all the levels of CA, like for CA Foundation, for CA Inter and for CA Final as well. In test series में पार्टिसिपेट करके आप खुद को इवेल्युएट भी कर सकते हैं और साथ में आपका जो एग्ज़ाम का डर है वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाता है। और जो स्क्रीन पर आपको टेस्ट सीरीज दिख रही हैं ऑलरेडी हो चुके हैं, बट स्टिल आप अभी भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इट्स जस्ट that यहाँ पर आप लाइव लर्नर नहीं देखे जाएंगे, यहाँ पर आप नॉन लाइव लर्नर के जैसे इन टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। है ना, कितनी अमेजिंग बात। और यही चीज़ मुझे Unacademy की बहुत अच्छी लगती है कि इन केस आपसे कोई भी चीज़ मिस हो जाती है आप उसको फिर से देख सकते हैं, उसमें फिर से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पर डेली स्कॉलरशिप टेस्ट भी चल रहे हैं जिसमें आप बहुत ही आसानी से पार्टिसिपेट कर सकते हैं एंड स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। इसके लिए आपको जाना है Unacademy लर्नर्स ऐप पर, वहाँ पर जाकर खुद को रजिस्टर करना है एंड then इन टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है। एंड ये जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ सब एब्सोल्युटली फ्री हैं, but you have to use code AZFARK10, जिसके थ्रू आप Unacademy पर अवेलेबल सारे फ्री सोर्सेज एकदम फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। Now coming to our topic, जब मैं लगातार सीए फाइनल में फेल हो रही थी तब मैंने ये चीज़ महसूस करी कि अज़फ़र तू क्यों you know अपनी फाइनल परफॉर्मेंस सीधे एग्जाम में जाकर दिखा रही है, क्यों तू खुद की परफॉर्मेंस को पहले से इवेल्युएट नहीं कर रही है। एंड तब मैंने एक प्राइवेट मॉक टेस्ट सीरीज़ में you know enrol कराया था एंड उसके लिए ऑब्वियसली मुझे काफ़ी पैसे भी देने पड़े थे। उस वक्त मुझे पैसे देते हुए ये रियलाइज़ हुआ कि आ, पता नहीं इसका मुझे बेनिफिट मिलेगा या नहीं। एंड मैं जब भी वहाँ पर जाती थी टेस्ट देने के लिए काफ़ी डरी रहती थी कि तैयारी तो मेरी अच्छी नहीं है, पता नहीं कैसा मैंने एग्ज़ाम अटैम्प्ट करने वाली हूँ मैं। लेकिन ट्रस्ट मी, उस टेस्ट सीरीज़ में एनरोल कराने के बाद एंड कुछ टेस्ट देने के बाद और जब मैंने अपने फाइनल एग्ज़ाम में you know अपनी परफॉर्मेंस दिखाई, देन मैं पास हो गई थी उस अटैम्प्ट में। तो तब मुझे लगा कि जो मैंने पैसे उसमें डाले हैं वो मेरे वसूल हो गए। ये फ़ायदा रहता है आपका मॉक टेस्ट सीरीज़ को अटेम्प्ट करने का, आपको पता चलता है कि आप कितना और इम्प्रूव कर सकते हैं। डेफिनेटली आप जब उसको अटेम्प्ट करेंगे आपको ऐसा फील होगा कि आपको कुछ भी नहीं आता है, ओके, लेकिन एटलीस्ट आप अपना दिमाग चलाएंगे, जो भी चीज़ें आपने पढ़ रखी हैं ऑलरेडी उसको रिकॉल करेंगे तेज़ी से और आपको पता चलेगा कि क्या आप ये चीज़ रिकॉल कर पा रहे हैं कि नहीं, नहीं कर पा रहे हैं तो आप फिर से जाकर उसको पढ़ेंगे। ये फ़ायदा रहता है मॉक टेस्ट सीरीज़ का। अगर आपके एग्जाम में कम दिन रह गए ना तो for God sake don't take any new topic, please कोई भी नया टॉपिक मत उठाना अगर आपके एग्जाम में कुछ दिन रह गए। उससे क्या होगा, अगर आपने कोई नया टॉपिक उठाया तो क्या होगा, आपके आपको पता है कि आपके पास बहुत कम टाइम है तो आपको ये लगेगा कि मैं कम टाइम में ये टॉपिक जल्दी से कवर कर लूँ, तो बहुत हड़बड़ाहट होगी, आपके ऊपर एक प्रेशर होगा कि आपको कम टाइम में ये टॉपिक कवर करना है। बट एक्चुअली इसका उल्टा होता है, आप उस टॉपिक को कवर करने में ज़्यादा टाइम लगाते हैं। जो टाइम आप यूटिलाइज कर सकते हैं फॉर योर रिवीजन, जो कि आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, उन्हीं टॉपिक्स की रिवीजन आप उस टाइम में कर सकते हैं। Instead of going for a new topic, आपने जो कुछ पढ़ रखा है उसको रिवाइज कीजिए, बार बार कीजिए, ताकि अगर आपने आपसे एग्जाम में उसमें से कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर सकें, क्योंकि आपने उसको इतनी ज़्यादा बार रिवाइज करा है। नए टॉपिक पढ़कर जाएंगे, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया हो सकता है आपको एकदम से क्लिक ना करे क्योंकि आपने उसको ज़्यादा रिवाइज नहीं करा है। तो इस केस में आपने जो ऑलरेडी पढ़ रखा है उसको ही बार बार रिवाइज करिए, कोई भी नया टॉपिक मत उठाइए। हाँ, एग्जाम से दो महीने बचे हुए हैं तब आप कर सकते हैं, बट एग्जाम के लिए बहुत कम दिन रह गए हैं, you know तीस दिन या फिर उससे कम का टाइम रह गया है, इस इस टाइम में आपको कोई भी नया टॉपिक नहीं उठाना है। एक और चीज़, एंड मोस्टली स्टूडेंट्स करते हैं, I don't know क्यों करते हैं, They discuss their preparation with their friends. Call पर लगे रहते हैं, तैयारी की बातें करते रहते हैं, तूने कितनी तैयारी करी है, मैंने इतनी तैयारी करी है। इन केस वो बोल देता है कि मेरी तैयारी अच्छी चल रही है, देन हम खुद पर you know self doubt करने लग जाते हैं कि मेरी तैयारी में तो कमी है। ये चीज़ आपको नहीं करनी, please don't ever discuss your preparation with anyone else. आपको खुद से डिस्कस नहीं करना सामने वाले बंदे से, बट इन केस सामने वाले का फ़ोन आ गया, उसने पूछा कि तेरी तैयारी कैसे चल रही है, आपको ये नहीं बोल रहा मेरी तैयारी बहुत ख़राब चल रही है, मुझे पता नहीं मैं पास होंगी कि नहीं, बिल्कुल मत बोलना, ठीक है। आपकी तैयारी चाहे कितनी ख़राब क्यों ना चल रही हो, आपको ये बोलना है कि I am doing really well, मेरी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है एंड I think कि मैं इस एग्ज़ाम में पास होने वाली हूँ। ये चीज़ आपको बोलनी है। डोंट से कि आपकी तैयारी में कमी है, डोंट से। सामने वाला खुद से कॉल करे, आपको ये बोलना है बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही हूँ, मेरी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है एंड मुझे लगता है कि मैं इस एग्ज़ाम में इस बार पास होने वाली हूँ। खुद को पॉजिटिव वर्ड से फीड करिए, नेगेटिव वर्ड्स को बिल्कुल साइड में कर दो। देखो हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड होता है ना, दो माइंड होते हैं, एक कॉन्शियस माइंड होता है, एक सबकॉन्शियस माइंड होता है। Conscious mind accept and reject कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है वो चीज़ों को, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड हमारा चीज़ों को रिजेक्ट नहीं करता, उसको सिर्फ एक्सेप्ट करना आता है। इसलिए आप कुछ भी बोलते हैं ना, वो सारा सबकॉन्शियस माइंड एक्सेप्ट करने लग जाता है। आपने बोला कि मेरी तैयारी में कमी चल रही है, शायद मैं पास नहीं हो पाऊंगी, वो एक्सेप्ट कर लेगा इस चीज़ को और फिर वही चीज़ें होंगी। आपको उसको पॉजिटिव चीज़ों से ही फीड करना है कि मेरी तैयारी चाहे कितनी भी ख़राब चल रही है, लेकिन मुझे यही बोलना है मेरी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, मैं पास होने वाली हूँ। वो आपकी सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा ना, वैसे ही रिजल्ट आपको मिलेंगे। नेगेटिव स्टेटमेंट्स आपको बिल्कुल भी नहीं बोलनी है, only speak positive statements and see आपकी लाइफ कितनी मैजिकल तरीके से चेंज होने वाली है, आपको वही रिजल्ट मिलने वाले हैं जो आप पाना चाहते हैं। Try this, trust me. उसी के साथ you can also follow positive affirmation. जैसे कि मैंने बोला सबकॉन्शियस माइंड को चीज़ें रिजेक्ट करना नहीं आता, वो हर चीज़ को एक्सेप्ट करता है, तो इसलिए आपको हमेशा पॉजिटिव अफर्मेशन से ही उसको फीड करना है। पॉजिटिव चीज़ें बोलनी है, पॉजिटिव चीज़ें लिखनी है। Write this thing in your diary, I will pass May twenty two exams, और जो भी एग्जाम आपके चल रहे हैं आप उस तरीके से लिख सकते हैं। I will pass my C B S E board exams with ninety nine percent और हंड्रेड परसेंट। जो भी आपका गोल है आप उसको लिखिए, खुद से बोलिए। जितना ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगे उतना ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। नेक्स्ट थिंग, देखिए जब भी आपको बहुत डर लग रहा है, आपको आपके हाथ पैर फूल जाते हैं, काफ़ी बार ऐसा होता है हमको ना, ऑलमोस्ट पैनिक अटैक्स आने शुरू हो जाते हैं। उससे बचने के लिए आपने बुक्स बहुत सारे रखी है अपने टेबल पे, उसको देख देख के आप डर रहे हो, अरे इतने सारी बुक्स मुझे पढ़नी है और कितना मैं पढ़ूँ, कितना मेरा रह गया है, उसको देख देख के ना आपके हाथ पैर फूलने लग जाते हैं। इस केस में आप क्या कर सकते हैं, आपके टेबल पर जितनी भी अननेसेसरी बुक्स पड़ी है ना, जो आप उस टाइम पे नहीं पढ़ रहे हो, प्लीज़ उसको साइड कर दो, उसको हटा दो। आप उस वक्त जिस सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हो सिर्फ उसी सब्जेक्ट की बुक्स आपकी टेबल पर होनी चाहिए एंड आप वही पढ़ो। देखो जब जितना ज़्यादा आपका एनवायरनमेंट क्लीन होगा, जितना ज़्यादा आपका डेस्क क्लीन होगा, उतना ज़्यादा आप अंदर काम फील करेंगे, उतने ज़्यादा आपका दिमाग चलेगा, उतना ज़्यादा आपका दिमाग शांत रहेगा और आप अपने शांत दिमाग से ज़्यादा अच्छे से तैयारी कर पाएंगे।
ठीक है। तो अगर आपका डेस्क बिल्कुल हौच पौच हो रखा है इस टाइम पर, प्लीज़ इस वीडियो के बाद जल्दी से जाकर पहले अपना डेस्क क्लियर करो। जो बुक्स आपको पढ़नी है, जिस सब्जेक्ट की पढ़नी है, बस वही रखो, बाकी सारी साइड में करके हटा दो। जब उनका नंबर आएगा तब रख लेना, ठीक है, बट अभी हटा दो। नाउ एक और चीज़ गाइज, देखो डर किसको लगता है एग्जाम का? जिसने तैयारी करी होती है। जिसने तैयारी नहीं करी अपने एग्जाम की, जो ऐसे ही लीनिएंट है, जिसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता रिजल्ट से, उसको डर नहीं लगता कुछ। डर उसी को लगता है जिसने थोड़ी या फिर बहुत तैयारी कर रखी होती है। एंड I assume कि आपने अच्छी तैयारी कर रखी है एंड that is why आप डरे हुए हैं। मैं अपना एग्जाम्पल दूँ, जब मैंने अपने सी ए फाइनल का फर्स्ट टाइम दिया था, मैं बिल्कुल भी डरी नहीं थी। मुझे ऐसा लग रहा था कुछ हो भी रहा है, मतलब मैं एग्जाम देने जा रही हूँ सच में, क्योंकि मुझे पता था मेरी तैयारी अच्छी है ही नहीं। तो मैं बिल्कुल शांत, एकदम कूल होकर एग्जाम हॉल में जा रही थी, मुझे कोई डर नहीं था। रिजल्ट भी वैसे ही आया मेरा, मैं पास नहीं हुई, मुझे पता था मेरी तैयारी नहीं है। तो अगर आप डर रहे हैं दैट मीन्स कि आप तैयारी कर रहे हैं और I assume कि अच्छी ही कर रहे होंगे, तभी आप इतना ज़्यादा डरे हुए हैं, क्योंकि आप तैयारी अच्छी करें और आप रिजल्ट भी अच्छे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो अगर आपको ये डर है कि एग्जाम में कैसे परफॉर्म करने वाले हैं आप, trust your hard work, trust your preparation. तो आप तैयारी करके बहुत सारे लोगों से ऑलरेडी आगे हैं, आपको बस थोड़ा सा और आगे जाना है। बस खुद को शांत रखिए, खुद की तैयारी में और इम्प्रूवमेंट लेकर आइए। आपको सिर्फ शांत रहना है, काम रहना है, जो भी कर रहे हो करते रहो, उस पर पूरा ट्रस्ट रखो, पूरा फेथ रखो कि वो आपको पॉजिटिव रिजल्ट ही देने वाला है। एंड एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, ये जो आपका पेपर होने वाला है ना, इसका जो भी रिजल्ट होगा, it don't define your future. Definitely इस मोमेंट पर आपको यही लग रहा होगा कि यही मेरा सबसे बड़ा गोल है लाइफ का, कि मैं इसको पास हो जाऊँ, फिर मैं जॉब करूँ अच्छे, बहुत हाई रैंक मेरी आए and I get you know good package. But सच बताऊँ, ये एग्ज़ाम आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं करेगा। आप फ्यूचर में क्या करने वाले हो ये आपको भी नहीं पता, क्या पता आप you know इससे भी कहीं बड़ी चीज़ें करें जो आपने शायद अभी तक सोची भी नहीं हो। कब आपको कौन सी ऐसी चीज़ क्लिक कर जाए जिस पर आप चलने लग जाए एंड then you know आप पहले ही बहुत सारे लोगों से आगे निकल जाएँ। You never know. आपका एग्जाम, आपके वो मार्कशीट आपका फ्यूचर डिसाइड नहीं कर सकता, कभी भी नहीं कर सकता, because you have enormous potential. It इस एग्जाम से आगे भी आपकी दुनिया है, इस एग्जाम से आगे भी आपकी पर्सनैलिटी है जो कि बहुत कुछ करना चाहती है, ठीक है। यस, डेफिनेटली इस एग्जाम को क्लियर करना है आपको, बिकॉज आपने इसके लिए कमिट करा है कि मुझे ये एग्जाम पास करना है, लेकिन उसको अपनी दुनिया नहीं बनानी है, क्योंकि आपकी दुनिया इस दुनिया से कहीं बड़ी है, इस एग्जाम की दुनिया से कहीं बड़ी है। आपको बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें करनी है, आप में बहुत सारी पोटेंशियल है। Trust your hard work, trust your potential. आप बहुत अच्छा अचीव करने वाले हो आगे जाकर। And I wish you all the very best from my side. Just trust your hard work, have faith in the universe, in the almighty. You will definitely going to receive what you deserve. Okay, Azfar Khan here, signing off. Best of luck from my side. Stay happy, stay healthy, and always be positive.